आपके मोहल्ले में कचरा बीनने वाले आते ही होंगे। बस आपको कचरा बीनने वाले या वाली को देना है ये चीज़। खुशियाँ खुद चल के आपके दरवाजे पे आएँगी, पैसा खुद चल के आपके दरवाजे पे आएगा, विदेशी मुद्राएँ खुद चल के आपके जीवन में आएँगी। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में आपका स्वागत है, जो कि आपका अपना ही चैनल है। आपके प्यार और सपोर्ट की बदौलत ये चैनल ग्रो कर रहा है। ऐसे ही अपना support doctor Uma Shree channel को देते रहें, हम आपके आभारी रहेंगे। मित्रों, राहु जो है विदेशी संबंधों और विदेशी व्यवसाय का कारक है। ये शेयर मार्केट का भी कारक है। आपको सभी चीज़ों से लाभ हो सकता है अगर आपकी कुंडली में आठ नंबर के साथ राहु है। आप ये उपाय करिए, आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा और खुशियाँ खुद चल के आपके दरवाजे पे आएँगी। राहु को अर्धकाय, धड़हीन, शीश मात्र, महाबली, चंद्र और सूर्य का मान मर्दन करने वाला कहा गया है। सिंहिका से उत्पन्न राहु को मेरा प्रणाम है। आपको ऐसे बोलना है, सिंहिका का पुत्र है राहु और सिंहिका से उत्पन्न राहु, मतलब सिंहिका इसकी जननी या जनक आप बोल सकते हैं और जननी मतलब बोल सकते हैं और आपको फ़ायदा रहेगा। सिंहिका से उत्पन्न राहु को मेरा प्रणाम है, ये आपको बोलना है। आपको और भी उनकी प्रशंसा में शब्द बोलने हैं जो हमने आपको बताए हैं। अर्धकाय, धड़हीन, शीश मात्र, महाबली, चंद्र और सूर्य का मान मर्दन करने वाले सिंहिका से उत्पन्न राहु को मेरा प्रणाम है। ये आपको बस बोलना है और इस ये मा, शब्द मा, मात्र बोलने से ही आपकी बिगड़ी बन जाएगी। लेकिन आप राहु के मंत्र का अट्ठारह हज़ार जप करने का विधान है। इससे शत्रुओं और रोग का भी नाश होता है और सभी जगह सफलता और मान सम्मान मिलने से आपको हर्ष की अनुभूति होती है। राहु का आप दान भी दे सकते हैं। अगर आपका राहु आठ नंबर के साथ है तो आपको दान देना ही चाहिए। दान देने से आपका ग्रह शांत होता है और आपको स्ट्रॉन्ग परिणाम देता है, शुभ परिणाम देता है। कंबल, नीला कपड़ा, तिल व सरसों के तेल का आप दान करते हैं, रोगियों का इलाज करने का प्रबंध करते हैं, उन्हें दवाई दिलाते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलता है। कूड़ा बटोरने वाला यानी कचरा बिनने वाला, उसको आप चाय भर पिला दीजिए, आप देखेंगे कैसे आपकी किस्मत चमक गई है और आपकी ज़िंदगी में बाहर ही बाहर आई है। आपको कोड़ियों की भी सेवा करनी चाहिए और कलंक या असफलता में आपको परिवर्तन महसूस होगा और आपको सब तरफ से सफलता ही सफलता मिलेगी। तो राहु का मंत्र भी जप सकते हैं। अर्धकाय महावीर्यम चंद्र आदित्य विमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम तम राहु प्रणमाम्यहम, ये आपको बोलना है। इसी का ट्रांसलेशन हमने शुरू में आपको बताया। राहु के और अन्य मंत्र भी आप जप सकते हैं। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहुवे नमः, ये राहु देव का बहुत प्रचलित मंत्र है। ओम राम राहुवे नमः का जाप भी कर सकते हैं, आपको ज़बरदस्त लाभ होता है।
आप राहु गायत्री भी पढ़कर अपनी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। ओम नील वर्णाय विद्महे सिंह का के सिंह केयाय धीमहि तन्नो राहु प्रचोदयात। इस राहु गायत्री का आप जाप करते हैं तो आपको ज़बरदस्त सफलता हर क्षेत्र में मिलने लगती है। आपके दरवाजे पे खुद पैसा चल के आता है, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पैसा खुद चल कर नहीं आता है, मतलब पैसा आपके दरवाजे पे आपके प्रयासों से मिलता है आपको, ये मतलब है कहने का। तो आपको ये काम करना चाहिए जो हमने आज के वीडियो में आपको बताया। और राहु की शांति हर जीवन में अनिवार्य होती है, हर जातक को अनिवार्य रूप से करनी चाहिए, क्योंकि राहु कलयुग का बादशाह है, शहंशाह है और आपको प्रसन्न होने पर मन वांछित फल दे सकता है, मान सम्मान दिला सकता है, जिससे आपको हर्ष की अनुभूति होती है। हर जगह आपको सफलता चाहिए, मान सम्मान चाहिए और खुशियाँ चाहिए और पैसा चाहिए, तो आपको राहु की शांति तो कलयुग में करनी ही पड़ेगी। इस, इसके हमने विशेष विधान आपको बताए। और कूड़ा करकट इकट्ठा करने वाले, कचरा बीनने वाले को आप चाय बस पिला दीजिए और डेली चाय पिलाना चालू कर दीजिए कचरा बीनने वाले को। आप देखेंगे कैसे आपकी ज़िंदगी में चमक आ गई है। तो हाँ, हम आप, आप आज का वीडियो समाप्त करते हैं। Thank you so much. हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट डॉक्टर Uma Shree. ऐसे ही वीडियो निरंतर आपके लिए लाते रहते हैं और लाते रहेंगे। Thank you so much.